नमस्कार, capital TV का खास शो राहुल का अग्निपथ देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। भारत की हर सफलता में नकारात्मकता ढूंढने में माहिर राहुल गांधी अपनी ही सफलता को लेकर बुरे फंस गए हैं। राहुल गांधी ने वायनाड और रायबरेली दोनों ही सीट से बड़ी सफलता हासिल की है, पर कुछ दिन पहले वो कहते नजर आए थे कि वो बड़ी दुविधा में है, रायबरेली चुने या वायनाड, कुछ समझ नहीं आ रहा। पर राहुल गांधी की ये दुविधा दूर हो गई है। Congress पार्टी की रणनीति सामने आ गई है। राहुल गांधी ने वायनाड की जनता को धोखा देकर रायबरेली का रास्ता चुन लिया है और बड़ी बात यह है कि प्रियंका गांधी की झोली में वायनाड की सीट सौंप दी गई है। प्रियंका गांधी पहली बार वायनाड से अब चुनाव लड़ेंगी, तो राहुल गांधी की वायनाड में सफलता कैसे बन गई है परिवारवाद की दुविधा, बताएंगे आपको। साथ ही नेता प्रतिपक्ष के लिए आखिर क्यों राहुल गांधी समय पर समय ले रहे हैं, क्या है उनकी दुविधा, उस पर भी चर्चा करेंगे। साथ ही आपको एक अपडेट दे दे, गृहमंत्री अमित शाह पर आपत्तिजनक टिप्पणी करने के मामले में सुल्तानपुर के एमपी एमएलए कोर्ट में राहुल गांधी के खिलाफ केस चल रहा है, जिसमें राहुल गांधी जमानत पर चल रहे हैं। उस पर अब 26 जून को सुनवाई होगी। तो कैसे इस केस में भी राहुल गांधी फंसते जा रहे हैं, ये भी आपको बताएंगे। चर्चा के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं capital TV के एग्जीक्यूटिव एडिटर राजीव जी। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
मेरा पहला सवाल आपसे यही है कि राहुल गांधी ने रायबरेली को क्यों चुना, वायनाड को क्यों छोड़ दिया?
देखिए, सबसे बड़ी बात तो यह है कि रायबरेली और वायनाड दोनों ही जगह से राहुल गांधी की सांसदी खत्म होने वाली है। एक तरफ से वो इस्तीफा देकर प्रियंका वाड्रा को सामने लाए, दूसरे तरफ से उनको सजा होने के बाद ये संसद की सदस्यता खत्म होगी।
बिल्कुल।
ये दोनों हाथ में जो लड्डू लिए घूम रहे थे, इनके दोनों हाथ में झुंझुना थमा दिया जाएगा, कुछ नहीं बचेगा। क्योंकि जिस बात का जिक्र आपने किया कि 26 जून को राहुल गांधी को पेश होना है, अब पेश नहीं होना है, अब ये फैसले की घड़ी आ गई है धीरे धीरे, जिसके कारण इनकी मुसीबत बढ़ने वाली है।
हम्म।
लेकिन जहां तक रायबरेली और वायनाड का सवाल है, राहुल गांधी कंफ्यूज थे, करें दुविधा में है।
हम्म।
दुविधा किस बात की है? दुविधा की बात वो पहली बात ये कह रहे हैं कि रायबरेली से उनका दशकों पुराना संबंध है, उनके परिवार का संबंध है, पारिवारिक रिलेशन है, वहां के लोगों के साथ उनके परिवार के लोग जुड़े हुए हैं 50 के दशक से रायबरेली में। जहां तक परिवार की बात है तो क्या राहुल गांधी ये नहीं मानते कि प्रियंका वाड्रा भी उसी परिवार का हिस्सा है?
जी।
अगर वो रायबरेली से छोड़ते तो प्रियंका वाड्रा रायबरेली से चुनाव लड़ती। वो तो और कह रही है, घूम घूम के कह रही है कि राहुल गांधी का नाता तो अब जुड़ा है, लेकिन उनका नाता तो 20 सालों से डायरेक्ट है।
हम्म। जी। जी, जी।
जब से सोनिया गांधी चुनाव लड़ रही है, उनके लिए प्रचार की, वहां मैनेजमेंट की पूरी जिम्मेदारी किनके हाथों में थी?
जी।
प्रियंका वाड्रा के हाथों में।
और कल भी प्रियंका गांधी ने कहा कि मेरा रायबरेली से तो बहुत गहरा नाता है।
बिल्कुल।
हम्म।
तो इसका मतलब है ये बहाना तो नहीं चलेगा कि रायबरेली से उनके परिवार का पुराना नाता है तो हम वायनाड छोड़ेंगे, रायबरेली नहीं छोड़ेंगे। अगर आप रायबरेली भी छोड़ते तो प्रियंका वाड्रा को वहां से चुनाव लड़ाते, किसी और को चुनाव लड़ने के लिए तो देते नहीं। अभी जैसे वायनाड छोड़ रहे हो तो प्रियंका वाड्रा को भेज रहे हो। प्रियंका वाड्रा थोड़ी सी खुश, थोड़ी सी नाराज है और खुशी दिखाना मजबूरी है, इसलिए वो सबके सामने अपनी नाराजगी प्रदर्शित नहीं कर रही है।
जी, जी।
उनके तो घर में फूट डलवा दिया राहुल गांधी ने, मियां बीवी के बीच झगड़ा करवा दिया, चिल्ला रहे थे पूरे चुनाव के दौरान रॉबर्ट वाड्रा, वो मांग कर रहे थे कि भाई हमें अमेठी, रायबरेली, कुरुक्षेत्र किसी भी जगह से एक टिकट दे दो।
हम्म।
क्या परेशानी थी?
हम्म।
क्या राहुल गांधी को या सोनिया गांधी को या Congress को यह लग रहा था कि रॉबर्ट वाड्रा को टिकट दे देंगे तो परिवारवाद का और ठप्पा गहरा हो जाएगा? अगर ऐसी बात है तो राहुल गांधी और प्रियंका वाड्रा ये समझ ले कि परिवारवादी पार्टी Congress है और भारतीय जनता पार्टी इस परिवारवादी पार्टी को एक्सपोज करती रहेगी, चाहे प्रियंका वाड्रा को चुनाव लड़ाओ या न लड़ाओ, या रॉबर्ट वाड्रा को चुनाव लड़ाओ या न लड़ाओ। लेकिन अभी जो परिस्थितियां हैं प्रियंका वाड्रा के घर में, अब वो जाती होंगी और उनसे सवाल पूछते होंगे रॉबर्ट वाड्रा कि देखो तुम इतने दिनों से मेहनत कर रही हो, भाई को गले लगा रही हो, और उसके बावजूद एक टिकट की मांग की राहुल गांधी अपने चमचे बेलचे को, यहां तक कि कन्हैया जैसे लोगों को टिकट दे रहा है दिल्ली में, उन्हें दिल्ली में ही टिकट दे देता, क्योंकि रॉबर्ट वाड्रा तो दिल्ली में भी एक्टिव नजर आए।
जी।
नवरात्र के समय उन्होंने भंडारा करवाया, यहां पर पूजा अर्चना करके एएनआई को हमेशा बाइट देते नजर आ रहे हैं। वो एएनआई को बाइट देते हुए ही, बात करते हुए ही उन्होंने बार-बार कहा था कि हमें चुनाव लड़ने की इच्छा है, कहीं से टिकट दे दे। तो अब तो ये राहुल गांधी ने घर में फूट पैदा कर दिया है मियां बीवी के बीच में, जो दोनों के बीच इस बात पर चर्चा होगी कि भाई तुम चुनाव क्यों लड़ रही हो, इतने दिनों तक रिक्वेस्ट करने के बाद तो तुम्हें टिकट दी नहीं गई। अब जब राहुल गांधी को मजबूरी हो गई कि एक सीट छोड़ना है, और वायनाड में भी प्रियंका वाड्रा को ये चुनावी मैदान में नहीं उतारते, क्योंकि वायनाड के लोगों ने गद्दार कह दिया था राहुल गांधी को कि तुम गद्दार हो, हमने तुम्हें समर्थन दिया, इसके बावजूद कि एनी रजा बार-बार कह रही थी कि भगोड़ा है, भाग के चला जाएगा। यहां तक कि कम्युनिस्ट पार्टी के, भारतीय जनता पार्टी के नेता भी कह रहे थे कि ये भगोड़ा है, भाग के चला जाएगा। पीएम मोदी तक ने कहा था।
ये धोखा देने वाला है आप लोगों को। Kerala में जाके उन्होंने भी बोला था किसी के ऊपर भरोसा नहीं किया, तुम्हारे ऊपर भरोसा किया, भगोड़ा निकल गए। तो इसीलिए ये गद्दार शब्द से बचने के लिए राहुल गांधी ने क्या किया कि प्रियंका वाड्रा को वहां भेज दिया कि देखो जिस तरीके से मेरी मां ने मुझे सौंपा था रायबरेली के लोगों को, हम तुम्हें सौंप रहे हैं वायनाड के लोगों को, कि अपनी बहन को वहां सौंप दिया, लोग अब इनका ख्याल रखें बढ़िया से।
जी।
और बेहतर ख्याल रखने के लिए कम्युनिस्ट पार्टी ने भी रणनीति बनाना शुरू कर दिया है कि पूरे नेहरू खानदान को यहां से भगाओ। कम्युनिस्ट पार्टी में इस बात की चर्चा है कि राहुल गांधी जब से वायनाड से चुनाव लड़ने लगा है या गांधी परिवार यहां आया है, तब से Kerala की राजनीति में मुसलमानों ने कम्युनिस्ट पार्टी को अछूत बना दिया। मुसलमान कम्युनिस्ट पार्टी को वोट नहीं दे रहे, इसीलिए उन लोगों को लगने लगा है इन दोनों भाई बहन को यहां से भगाओ। भाई गया है, बहन को किसी तरीके से एन केन प्रकारेन। अब तो चाहिए भारतीय जनता पार्टी के नेताओं को भी, जो लोकल लीडर है, कि वो जो राहुल गांधी बार बार कहते हैं पिनरई विजयन के साथ साठगांठ है, ये लोग सपोर्ट कर दे कम्युनिस्ट पार्टी को। वो तो किसी के साथ नहीं है। वहां पर Kerala में तो Congress का कम्युनिस्ट पार्टी के साथ कोई गठबंधन है नहीं, तो वहां पर प्रियंका वाड्रा को भगाने का सही समय है, कम्युनिस्ट पार्टी रणनीति बना रही है। लेकिन राहुल गांधी को ये जो इनके चमचे बेलचों ने चढ़ा दिया कि अब 6 से 60 होने वाला है Uttar Pradesh में Congress, यही आधार पर इन्होंने ये निर्णय लिया है कि नहीं, हमें अब Uttar Pradesh में रहना है, हिंदी हार्टलैंड की राजनीति करनी है। कहां करोगे? दिल्ली में जीरो सीट है तुम्हारी, आधार बढ़ने का चांस नहीं है। मध्य प्रदेश में एक सीट पर तुम्हारे सबसे बड़े सपोर्टर, बड़ा नेता कमलनाथ का बेटा नकुलनाथ चुनाव जीतता था, वो भी भारतीय जनता पार्टी ने छीट ली। और उसके बाद बिहार में बैसाखी का सहारा है, लालू यादव जब भी धक्का दे देंगे जीरो सीट पर आउट हो जाओगे। Uttar Pradesh की राजनीति में तुम समाजवादी पार्टी के साथ हो और इसलिए समाजवादी पार्टी ही तुक्के से चुनाव जीती है। भारतीय जनता पार्टी के कुछ स्थानीय नेताओं के खिलाफ जो वहां के लोग एंटी इनकम्बेंसी फैक्टर देख रहे थे, भारतीय जनता पार्टी का शीर्ष नेतृत्व नहीं समझ पाया। स्थानीय मुद्दे के आधार पर समाजवादी पार्टी से इन लोगों को प्रेम नहीं है, Congress के समर्थक नहीं है, लेकिन फिर भी स्थानीय नेता के विरोध के कारण इन लोगों ने सपोर्ट कर दिया इन पार्टियों को। अब आगे रणनीति बन रही है, ये जो इनके चापलूसों ने सलाह दी है ये आगे के चुनावों में पता चलेगा, अभी उपचुनाव कई आने वाले हैं।
बिल्कुल।
इसलिए राहुल गांधी ने जो सपना संजो के रखा है कि हम Uttar Pradesh की राजनीति करेंगे। अभी तक तो पिछले दिनों प्रेस कॉन्फ्रेंस में राहुल गांधी ने क्या कहा था कि प्रियंका वाड्रा की बड़ी भूमिका है मेरी बहन की Uttar Pradesh में जिताने में। तो भाई Uttar Pradesh में जिताने में जब उनकी भूमिका है तो Uttar Pradesh की सीट प्रियंका वाड्रा को मिलनी चाहिए कि आपकी बड़ी भूमिका है, आप और आगे भूमिका बढ़ाओ। तो ये तो राहुल गांधी की आदत है, खुद तो अक्षम है, नकारा निकम्मा है, तो इसलिए कोई भी अगर कुछ उपलब्धि हासिल करे तो उसका क्रेडिट ले लो, उससे उपलब्धि छीन लो। और यही यहां पर भी दिखाई पड़ा। प्रियंका वाड्रा को Uttar Pradesh में तब भेजा गया जब इसके पास कोई साधन नहीं था, कोई संगठन नहीं था। और जब अब छह सीटें मिल गई है तो प्रियंका वाड्रा जाओ साउथ की पॉलिटिक्स करने, अब हम हिंदी हार्टलैंड की पॉलिटिक्स करेंगे, लेकिन ये कामयाबी मिलने वाली नहीं है।
बिल्कुल लगता है कि प्रियंका गांधी के साथ धोखा हो गया और घर में भी फूट पड़ गई है, क्योंकि रॉबर्ट वाड्रा जो आए दिन मीडिया के सामने कुछ ना कुछ बयान देते रहते हैं, वो प्रियंका गांधी के चुनाव लड़ने पर अभी तक तो कोई बयान नहीं दिया है। खैर सर, नेता प्रतिपक्ष को लेकर राहुल गांधी इतने कंफ्यूज क्यों हैं? उन्होंने अभी हाल में कहा था कि थोड़ा वक्त दे दीजिए, कुछ समय के बाद सोचूंगा, बताऊंगा। कितना वक्त और चाहिए?
देखिए, सबसे बड़ी बात तो यह है कि आपने दो सवालों में दो बार उनके कंफ्यूजन की बात कर दी, क्योंकि हर चीजों में राहुल गांधी कंफ्यूज्ड ही होगा।
जी।
लेकिन यहां पर सवाल जहां नेता प्रतिपक्ष का है, उस भूमिका के लिए राहुल गांधी अपने आप को तैयार न कर पाएंगे और न ही उसके लिए ये तैयार है। इसमें कौन सी बड़ी कंफ्यूजन है? जिस सीट की बात आपकी थी वो तो मल्लिकार्जुन खड़गे सोनिया गांधी के साथ बैठकर निपटा लिए, और जब मल्लिकार्जुन खड़गे से पूछा गया कि नेता प्रतिपक्ष पर क्यों नहीं बता रहे, ये मीटिंग कर रहे हो आप लोग, अब तो बता दो, 24 तारीख में ज्यादा समय नहीं है, अब कब अनाउंस करोगे, पूरा सेशन खत्म हो जाएगा तो तो फिर वो कहते हैं अभी इस पर चर्चा हो रहा है, इसके लिए काफी समय है।
जी।
इनके लिए तो समय 10 साल में समझ में नहीं आया, अगले 5 साल समझ में नहीं आएगा, और ऐसे ही अगले 15 साल में, अगले चुनाव तक राहुल गांधी लगभग 59 इयर्स के हो जाएंगे, 60 साल के उम्र के हो जाएंगे, 60 साल के युवा कहलाएंगे। उसके बाद 2029 के बाद ये रिटायरमेंट का जब इनका प्लान होगा तो फिर राजनीति में सुपर एक्टिव होंगे, और जब रिटायर हो जाएंगे तो ये सपना देखना शुरू करेंगे। इसलिए क्योंकि इनकी बुद्धि पिछड़ी हुई है। अगर आपको निर्णय लेना है तो अभी ले लो, लेकिन क्या कर रहे हैं अभी, ये कुछ नेताओं को चुन रहे हैं, अपने चापलूसों को बता रहे हैं कि मेरे नाम पर अब ज्यादा चर्चा मत करो, कुमारी शैलजा को देखो, दलित नेता है, एग्रेसिव महिला है, इनको आगे बढ़ाओ। लोकसभा में भारतीय जनता पार्टी के कई नेता उन्हें जवाब नहीं दे पाएंगे, हमारे लिए तो निशिकांत दुबे ही काफी है। जिस तरीके से संसद के अंदर निशिकांत दुबे एग्रेसिव मोड में रहते हैं इन जैसे लोगों के लिए, वैसे लोग ही काफी हैं राहुल गांधी के लिए, तो शैलजा को बुलाओ, नहीं तो फिर कुछ नहीं तो उपनेता के तौर पर पिछली बार रखे थे गोगोई को, ये गौरव गोगोई को ले आओ, या फिर मनीष तिवारी आजकल नाराज चल रहे हैं, पंजाब की पॉलिटिक्स कर रहे हैं, चंडीगढ़ से इस बार चुनाव जीत कर आए हैं, तो उन्हीं को दे दो। यानी कि एक लिस्ट तैयार करो और बताओ कि यह चर्चा हो रही थी और हमने पार्टी को ध्यान में रखते हुए राहुल गांधी के बदले इनकी भूमिका बढ़ाई है। ये जिम्मेदारियों से भागने के लिए राहुल गांधी ने तैयार कर लिया है पूरा प्लान। जैसे पिछली बार वायनाड से लड़ने के लिए इन लोगों ने बैठक की, मीटिंग की और उसके बाद बताया कि वायनाड से ही लड़ेंगे। इनको जो कि सिटिंग एमपी है उसको ये बताने के लिए मीटिंग करने की क्या जरूरत है कि हम भाई वहां से चुनाव जीते हैं, चुनाव जीतेंगे। क्या पीएम मोदी पर इस तरह की चर्चा हुई थी कि काशी से नहीं कहीं और से लड़ेंगे चुनाव? ये इनकी दुविधा है और जिंदगी भर इस दुविधा में रहना है।
लेकिन इन दुविधाओं से तो वो निकल भी जाएंगे, जिम्मेदारियों से भाग जाएंगे, कन्नी काट लेंगे, लेकिन अमित शाह से जुड़ा जो मामला है उससे बच पाएंगे क्या?
लगता तो नहीं है। जिस तरीके से एमपी एमएलए कोर्ट में मामला चल रहा है, हालांकि इन जज साहबों को थोड़ा सा ये लेट लतीफी की आदत हो गई है, इसलिए जुडिशियल रिफॉर्म लाने की बात चल रही है सरकार के अंदर, क्योंकि ये गर्मी की छुट्टी, आप पिछली बार डेट दिए 18 तारीख को और उसके बाद उस दिन छुट्टी पर चले गए हो।
हम्म।
कम से कम ये ध्यान तो रखना चाहिए कि ये हाई प्रोफाइल केस है, लोगों की नजरें इनके ऊपर टिपकी हुई है। जिस तरीके से जल्दी से सुनवाई हुई, सूरत की कोर्ट ने सजा दी, आप भी सजा दो या आरोप मुक्त कर दो।
जी। हम्म।
जो भी आरोपी है उसको बेल देकर ऐसे ही छोड़ के रखे हुए हो, कितने समय तक बेल दो पर रखोगे? इसलिए एमपी एमएलए कोर्ट है और इस कोर्ट में तो संभावना होती है स्पीडी ट्रायल की। अब ये 18 तारीख के बाद 26 तारीख का समय दिया गया, ज्यादा समय नहीं दिया गया, और इसमें जज साहब की छुट्टी का मसला है, ये राहुल गांधी की बात नहीं मानी गई, इसलिए छुट्टी से आएंगे 26 जून को फैसला होना है।
जी।
सारे सबूत सामने हैं, गवाही गुजर चुका है। जिस तरीके से ये मुकदमा चला 2018 के बाद अब तक ये 6 साल का समय हो गया है। राहुल गांधी ने अमित शाह को जो हत्यारा कहा था, ये हत्या का आरोपी कहा था, वो उस मामले में 4 साल पहले बरी हो चुके थे। तो फिर आप को नॉलेज नहीं है कि सीबीआई के स्पेशल कोर्ट ने उनको बरी कर दिया था फेक इनकाउंटर का मामला जब गुजरात के एक गृह मंत्री हुआ करते थे तो उस मामले में कोर्ट ने बरी कर दिया, फिर भी आप हत्यारा, हत्या का आरोपी बताओगे। ऐसे तो राहुल गांधी के ऊपर 24 मुकदमा है। तो हर शब्द में, हर जगह पर इनको हत्यारा, चोर, लुटेरा बोला जाना चाहिए, क्योंकि यही सब मामला इनके ऊपर चल रहा है। इनके ऊपर तो पॉक्सो एक्ट भी चलता है, जो कि एक नाबालिग लड़की के रेप के मामले में पहचान उजागर कर दी थी, वो भी मामला चल रहा है। तो तुम्हें कौन-कौन से संबोधन तुम्हारे लिए किया जाए? इसलिए राहुल गांधी जो बार-बार रिपीट करते हैं, गलतियों को दोहराते हैं, इस मामले में इस बार अदालत फैसला देने वाली है। हो सकता है 26 जून को ही इनके खिलाफ सजा का ऐलान हो जाए और संभावना यह है कि जो 27 जून को ज्वाइंट कॉन्फ्रेंस होगा, जो सेशन चलेगा, राष्ट्रपति महोदया जाएं वहां और राहुल गांधी उस समय Arvind Kejriwal के साथ तिहाड़ जेल में कॉमेडी करते नजर आए, क्योंकि संसद में भी तो ये कॉमेडी ही करने वाले हैं।
बिल्कुल सर, बहुत बहुत धन्यवाद सर समझाने के लिए।
धन्यवाद।
तो केंद्रीय गृह मंत्री Amith Shah के खिलाफ आपत्तिजनक बयान देने के मामले में राहुल गांधी के खिलाफ एमपी एमएलए अदालत में आज सुनवाई होनी थी। अब ये सुनवाई 26 जून को होगी। तारीख नजदीक है और राहुल गांधी पर मुसीबत काफी बड़ी है। तो वहीं वायनाड छोड़ राहुल गांधी सवालों के घेरे में आ गए हैं। परिवारवाद की राजनीति का आरोप भी लग रहा है, साथ ही वायनाड की जनता के साथ धोखे पर भी सवाल है। और एक सवाल जो सभी के मन में है कि आखिर क्यों राहुल गांधी नेता प्रतिपक्ष बनने में देर कर रहे हैं। इस पर आप अपनी राय कमेंट कर लिखें। देखते रहिए capital tv. नमस्कार।